लो स्टुडेंट्स हम कर रहे हैं exercise 4.4 का question number 7 तो यह divide करना है हमने इससे सो यह बीच में आएगा यह बाला जो divisor है वो बाहर आएगा so 967 का table मैंने पहले ही लिख लिया है आप भी ऐसे लिख सकते हो बना केटी क्या so हमने लेना है अब number जो इससे बड़ा हो इससे बड़ा जो number बन रहा है वो बन रहा है बड़े तो बाकी बन रहे लेकिन जो सबसे चोटे वाला इससे बड़ा हो so 4716 यह देखना है यहां पर कहां पर आ रहा है 47 वाला तो 47 वाला यहां पर नहीं आ रहा 48 वाला यहां पर 38 वाला तो हमने चोटे वाला लेना है 3868 ठीक है 3868 यहां पर आ गया so यह कहां पर आया था 4 पर आया था so हमने इसको इससे माइनस कर देना है 6 में से नहीं जा सकते तो यह 1 हमने यहां से बोरो कर लिया 16 में से 8 गए 8 जी नहीं जा सकता फिर हमने बोरो किया 10 में से 6 गए 4 6 में से 8 नहीं जा सकते फिर हमने बोरो करना पड़ेगा 1 यहां पर 3 रह गया 16 में से 8 गए 8 3 में से 3 गया 0 आगे हमने सिर्फ 1 डिजिट ही नीचे शिफ्ट करना है so 8485 वाला यहां पर देखना आ रहा है नहीं आ रहा लेकिन उससे छोटे वाला आ रहा है यह वाला आ रहा ह ठीक है तो यह आ गया 7736 so और ने इसको माइस करना है लेकिन उससे पेले देखना है कि कोशिंट में क्या रहा है gotta 8 आ रहा है था पर जा रहा है नहीं से यहां परागया 8 अव्य 5 में से नहीं जा सकते, यहां पर 15 बन गया, यहां पर 7, 15 में से 6 गए, तो कितनी होते हैं, 9, 7 में से 3 गए, 4, 14 हो गया, यहां पर हो गया, 7, 14 में से 7 गए, 7, 7 में से 7 गए, 0, तो आगे आगया, नीचे, 4, 74 वाला देखना है, नहीं है, उसे छोटे वाला देखते हैं, तो यह वाला आ रहा है, यह वाला है, 6, 7, 6, 9, तो यह कहां पर आ रहा है, 7 पर आ रहा है, तो 4 में से 9 देखना ही जा सकते, 14 यहां पर आ गया, 8, 14 में से 9 मैंस किये, तो कितने होते हैं, 5, 8 में से 6 की 2, यहाँ पर नहीं जा सकता तो यह 14 वन गया यह वाला 6 अब यहाँ पर 14 था 14 में से 7 गया 7, 6 में से 6 गया 0, so 1 जो डिजिट अगला है वो नीचे आ गया अब देखना है 72 वाला यहाँ पर आ रहा है, नहीं आ रहा फिर हमने उससे छोटे वाला मतलब यही वाला नमबर आ रहा है और यह 7 पर आ रहा है, ठीक है तो यह आ गया नमबर किस पर आ रहा है 7 पर तो इसको हमने इससे माइनस करना है तो 8 का बन गया 18 और 5 का बन गया 18 में से 9 गये 9, 4 में से नहीं जा सकता यहां पर 14, 14 में से 6 गए, 8, 11 में से 7, ठीक है, अब यहां से करना पड़ेगा न, अक्तु यहां पर 6 रह गया था, 11 में से 7 गए, कितने होते हैं, 4, ठीक है, यह 6 में से 6 गया, 0, सो यह वाला इससे चोटा आ गया और आगे नंबर भी कतम होगे, that means कि हमारा जो कोशन है, वो यहां पर ही फिनिश हो गया है, कोशेंट कितना आया, यह वाला कोशेंट, यह वाला रिमेंडर, यह आगया आपका, ठीक है, आओ हम अगला कोशेंट करते हैं, जो हमारा कोशेंट है, वो है, 815 से इस नंबर को डिवाइट करना, तो, क्या आएगा यहां पर, 8272870, इसको हम बोलते हैं, डिविडेंट, और इसको बोलते हैं, दिवाइजर, ठीक है, तो, 815 का टेबल लिख लिए है, बनाके, वेरी इसी, मल्टिप्लाइ करकर के आपने करना है, तो, 827 लिएगे ना, इससे बड़े वाला, 827, तो, 827 यहां पर, कहां पर आ रहा है, नहीं आ रहा है, लेकिन उससे छोटे वाला आ रहा है, सो 815 लेना है हमने छोटे वाला लेलो अगर नहीं आ रहा अब कहां पर आया था यह 1 पर आया था सो यहां पर आगया 1 27 में से 15 माइनस किये तो कितने होते हैं कितने होते हैं यह होते हैं सेवन में से 2 यह आगया 1 उपर से हमने नीचे शिफ्ट किया 2 ठीक है 122 अब देखो यह रहा इध्यान से 122 यहां पर नहीं आ रहा लेकिन एक न यहां पर होता है 0 0 का भी होता है न तो 815 0 सा 0 ठीक है यह बड़ा आ रहा है सो हमने कुन सा लेना है चोटे वाला यह 0 पर आ रहा है तो यहां पर 0 0 लिख सकते हो जाएकेला 0 लिख तो नो प्रॉब्लम तो यह कहां पर गया 0 ठीक है सो यह आ गया 122 उपर से 8 नीचे शिफ्ट किया 1 2 2 8 यहां पर 12 वाला यह बड़ा है तो हम चोटे वाला लेंगे यह आ गया तो यह आ गया 815 माइनस यहां पर कितना आएगा फिर यहां पर काम पर गया था 815 1 पर सो यहां पर आ गया 1 अब यह माइनस करना है 3 आ गया यह 1 आ गया 12 में से 8 गया 4 आ गया अब आगे 7 नीचे शिफ्ट किया तो 4 1 वाला यहां पर नहीं है 4 8 वाला यहां 40 वाला लेंगे चोटे वाला ठीक है तो 4 0 7 5 यहां पर माइनस का साइन और यह कहां पर आया था 5 पर यहां पर 5 ठीक है सो यह आगे है 2 यह 13 में से 7 गए 6 यहां पर 0 आजाना है यहां पर 62 है आगे हमने 0 भी शिप्ट गरना है क्योंकि वह भी बचा हुआ है 620 तो 620 यहां पर देखो यहां रहा 620 नहीं आ रहा लेकिन कहां नहीं आ रहा नहीं इसके बीच में 1 पर तो नहीं आ रहा उसे छोटे बाला लेना है तो यह आ गया 0 तो यहां पर आ गया 0 0 0 कहां पर गया था 0 पर 620 तो यह आ गया आपका रुमेंडर तो कोशेंट इस क्योंकि आगे नंबर खतम हो गया न तो फिनिश हुआ मेरा कोश्चन आपने बोलना था कि आगे भी हम 0 0 डाल देने हमारे नंबर खतम हो गया वाँपर नीचे शिप्ट क केरने वाले सो हमारा कोश्चन यहीं पर खतम हो गया ठीक है और हमें अंसर मिल गया है कोश्चन है यह वाला रिमैंडर है कि आपने कोई भी स्टेप इस में मिस नहीं करना ठीक है GP 2 0 0 वाला ख Todos तो जो बड़े नंबर्स होते हैं उसको थ्री डिजिट नंबर्स से कैसे डिवाइट करना है वह ऐसे करना है होपसो आपको समझ आ गया हो थैंक यू